बच्चों, आप सभी का आज की कक्षा में स्वागत है। आज की कक्षा में हम वह देश कौन सा है, इस कविता पर चर्चा करेंगे। जिस तरह से पहली कक्षा में हमने इस कविता के अंतर्गत जो शब्दार्थ हैं उसके बारे में समझा था, आज की कक्षा में हम इस कविता पर चर्चा करेंगे। प्रस्तुत कविता देश प्रेम की कविता है। इसमें गर्व के साथ कहा गया है कि भारत के समान अन्य कोई देश नहीं है। यहाँ प्रकृति की अनुपम छटा बिखरी हुई है। यही वह देश है जिसने विश्व को सर्वप्रथम ज्ञान का प्रकाशन दिया। जिस तरह से हम यहाँ पे एक देश के बारे में बताया जा रहा है, देश का प्रेम ही एक सर्व प्रेम है। देश, यह प्रस्तुत कविता जो है देश प्रेम पर लिखी हुई कविता है। अब हम इस कविता पर चर्चा करेंगे। जिस तरह से मन मनमोहिनी प्रकृति की जो गोद में बसा है, सुख स्वर्ग सा जहाँ है, वह देश कौन सा है? जिसके चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है, जिसका मुकुट हिमालय, वह देश कौन सा है? जिस तरह से हम इस कविता में देख सकते हैं, मन मोहिनी यानी मन को छूने वाली, मन को अच्छा लगने वाली प्रकृति की जो गोद में बसा है, मन को छूने वाली की प्रकृति में जो बसा है, सुख स्वर्ग सा जहाँ है, वह देश कौन सा है? कहाँ पे सुख स्वर्ग कहाँ पर है? कहाँ सुख स्वर्ग है? कवि प्रश्न कर रहा है कि सुख स्वर्ग सा जहाँ है, वह देश कौन सा है? इस दुनिया में, इस सृष्टि में सुख स्वर्ग कहाँ है? और सुख सुख स्वर्ग जहाँ है, वह देश कौन सा है जिसके चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है? जिसके चरण, जिसके पैर रत्नेश निरंतर धो रहा है, जिसके पाद, जिसके पैर रत्नेश यानी समुद्र निरंतर धो रहा है, जिसका मुकुट हिमालय, वह देश कौन सा है? जिसका मुकुट हिमालय है और जिसके चरण रत्नेश धो रहा है, वह देश कौन सा है? कवि इस कविता में राम नरेश त्रिपाठी कवि पूछ रहा है कि जिसके चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है और जिसका मुकुट हिमालय, वह देश कौन सा है? जिसके चरण धो रहा, हिमालय धो रहा, सॉरी, जिसके चरण समुद्र धो रहा है और जिसका मुकुट हिमालय है, वह देश कौन सा है? नदियाँ जहाँ सुधा की धारा बहा रही है, सींचा हुआ सींचा हुआ सलोना वह देश कौन सा है, जिसके बड़े रसीले फल कंद नाज मेवे सब अंग में सजे हैं, वह देश कौन सा है। यानी यहाँ पे नदियाँ जहाँ सुधा की धारा बहा रही हैं, जिस तरह से नदियाँ यहाँ के बह रही हैं, सींचा हुआ सलो, सलोना वह देश कौन सा है। सलोना यानी सुंदर, जो सींचा हुआ सलोना देश कौन सा है, जिसके बड़े रसीले फल कंद नाज मेवे। यानी यानी यहाँ पे एक कंद यानी जड़ के रूप में उगने वाली सब्जियाँ, जहाँ फल भी हो सकते हैं, जिस तरह से गाजर, चकुंदर, शक्कर कंद हो सकते हैं, और जिसके बड़े रसीले फल कंद नाज मेवे सब अंग में सजे हैं, वह देश कौन सा है। यो यह सारी चीजें जहाँ पे मिलती हैं वह देश कौन सा है, कवि पूछ रहा है कि नदियाँ जहाँ सुधा की धारा बहा रही हैं, सींचा हुआ सलोना वह देश कौन सा है, जिसके बड़े रसीले फलकंद नाज मेवे सब अंग में सजे हैं, वह देश कौन सा है। सब यहाँ पे सजे हुए हैं, सब यहाँ पे सुंदर सा देश है, सुंदर सा भूभाग है, वह देश कौन सा है। वह देश सिर्फ भारत है, वह देश सिर्फ भारत है, जहाँ पे हिमालय उसका मुकुट है और जिसके पाद रत्नय धो रहा है, वह देश भारत है। राम नरेश त्रिपाठी प्रश्न कर रहे हैं कि इतना सुंदर सा देश कौन सा है।